Good morning third class. Welcome you in your social science class. So beta yesterday we completed fourth chapter ठीक है question answers book work jumble words and I hope you all have completed it well. Today we are going to start the reading of chapter number five the early man ठीक है This is very important chapter. You will come to know how the life of a man started. इसमें आपको पता चलेगा कि एक मैन की लाइफ जो है इंसानी जीवन कैसे जो है एक एग्जिस्टेंस में आया था। Clear? So let's start its reading. First of all, early man did not have any idea about time. Early man को टाइम के बारे में नहीं पता चलता था क्योंकि अब हमारे पास वॉचेज़ हैं, ये हमारी टेक्नोलॉजी डेवलप हुई है जिसके अकॉर्डिंग हमारे पास हर एक फैसिलिटी है कि हम टाइम को ईजिली जज कर सकते हैं। बट अर्ली मैन के पास ऐसा कुछ नहीं था, उसको टाइम का नहीं पता चलता था। He kept no record of birthdays और हॉलीडेज। उसके पास कोई रिकॉर्ड नहीं था कि उसका बर्थ कब हुआ या छुट्टियाँ कब हैं, nothing. He did not know about days और वीक्स इवन ईयर्स। उसको ना दिन का पता है, ना हफ्तों का पता, ना सालों का पता। But he kept a track of the season. पर वो सीजन्स को ध्यान रखता था। He knew that spring followed winter. उसको पता था कि विंटर के बाद स्प्रिंग आनी है। The ancient man moved from place to place in search of food and water. Ancient man जो था वो एक जगह से दूसरी जगह घूमता था खाने की तलाश में और पानी की तलाश में। He ate flesh of animals, fruits, nuts, leaves and roots of plants. वो एनिमल्स का मांस खाता, फ्रूट्स खाता, नट्स खाता, पत्ते खाता, जड़ें खाता प्लांट्स की, ये सारी चीज़ें वो खाता था। He use stones for hunting, fishing and digging roots of plants. वो स्टोन यूज़ करता शिकार खेलने के लिए, फ़िश पकड़ने के लिए या फिर पौधों की जड़ों को मतलब कि डिग उनको खोदने के लिए। Slowly he improve the stone tools by giving them shape and polish. धीरे धीरे उसने स्टोन टूल्स को इम्प्रूव किया, उनको शेप दी, उनको पॉलिश किया। He also started using tools made of bones and ivory. उसने फिर धीरे धीरे उन टूल्स को यूज़ करना शुरू किया जो हड्डियों से या हाथी के दांत से बनाए जाते थे। His most useful tool was the spear. उसका सबसे ज़्यादा यूज़फुल टूल क्या है? स्पीयर, कुहाड़ा जिसको वो वो बोलते हैं, जिससे पेड़ काटते हैं। He threw it from a distance with a force to kill animals. वो दूर से ही जब कोई जानवर को देख लेता वो उसको फेंक के एनिमल को मार देता और उसका फिर मांस खाता था। Fire was the biggest discovery of the ancient man. That is very important बेटा। एंशिएंट मैन ने फायर की डिस्कवरी की थी। कैसे की थी? दो पत्थर थे, ठीक है, जब उसको आपस में रब किया, ठीक है, तो उसकी एक चिंगारी निकली जिससे अर्ली मैन को पता चला कि ये फायर है और उसने फिर आग का यूज़ करना शुरू किया। The fire gave him warmth and saved him from cold and wild animals. जो फायर थी, आग उसको गर्माहट देती, ठीक है, और उसको ठंड से और जानवरों से बचा के रखती। After the discovery of fire he started cooking his food to make it soft and tasty.
फायर की डिस्कवरी के बाद उसने अपना खाना पकाना शुरू कर लिया, उसको सॉफ्ट बनाया आग ने, ठीक है, और टेस्टी भी बना। पहले तो अर्ली मैन क्या था, कच्चा खाना खाता था, कच्चा ही मांस खाना, कच्ची सब्जियाँ खानी, ठीक है, बट फायर की इन्वेंशन के बाद उसने अपने फूड को पकाना शुरू कर लिया। The life of early man changed when from a hunter and a food gatherer he became a food producer. पहले अर्ली मैन क्या था, हंटर था, शिकारी था, या फिर फूड इकट्ठा करने वाला, एक जगह से दूसरी जगह जाके फूड इकट्ठा करता था। बट बाद में वो फूड प्रोड्यूसर बन गया, मतलब फूड उसने खुद पैदा करना शुरू कर लिया, मतलब प्लांट्स लगाने, बीज बोना, ठीक है। Now he did not have to wander from one place to another, अब उसको एक जगह से दूसरी जगह जाने की ज़रूरत नहीं थी। He started leading a settled life close to the land where he get the water easily. तो उसने एक सेटल्ड लाइफ लीड करना शुरू कर लिया, ठीक है, क्योंकि और उस जगह पे शुरू किया जहाँ पे उसको पानी की जो कमी है वो ना हो, ठीक है। तो ये आपका कंप्लीट होता है एक पेज की रीडिंग। आप इसको रीड करना बेटा, आपको सब कुछ पता होना चाहिए कि अर्ली मैन की स्टार्टिंग लाइफ कैसे थी। Thank you.